मित्रो जेम आता दी आप देखे रहे हैं धर्मसिक्षा धर्मसिक्षा मैं हो रोज की तरह एक बार फिर से मैं आजीरों आज का संपूर्ण रासी फल लेकर यह संपूर्ण रासी फल रही वार यानि की नौ मई 2021 का अगर आज के पंचांग की बात के तो आज है विक्रम संबत दोचर अठतर बैसाख मा कृष्ण पक्ष की त्रियोदसी दे थी त्रियोदसी दे थी आज रात्री के 7 बच कर 42 मिर तक रहेगा उसके बाद फिर चतुरदसी दे भी आरंम हो जाएगी नेशतर रहने वाले रेवती रेवती नेशतर आज साम के 6 बच कर 2 मिर तक रहेगा उसके बाद फिर असुनी नेशातर आनम हो जाएगा वरत्य हर में आज है मास सिवरात्री का वरत मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है एक-एक मुर्तों को में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुए महाँ जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूबक जान सकते हैं एक-एक मुर्तों को वाय में जान सकते हैं आज के संपून रासिफल के वीडियो में हम जानने वाले है कुल 12 रासियों का आज का रासिफल साथे हम जाने के आज का सुब समय, असुब समय, दिसासूल, सुब खादे रासियों सार क्या खाद बतात आपके लिए सुब रहेगा रासी नुसर कौन सा रंग सुब रहेगा और रासी नुसर कौन सा अंक आपके लिए सुब रहने वाल है यानि कि आपके लिए आज का लखी नमर क्या रहने वाल है तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहे हैं और संपून रासी फल का लाव उठाईए वीडियो अगर आपको पसंद आये जानकाड़ी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जोड़ करें साथी कमेंट बॉक्स में जैमातादी जोड़ लिखें मित्रों आज के बारा रासी का रासी फल आपको बताना आराम करो उससे पहले आईए एक नेचर डालते हैं आज के ग्रहों की इस्तिती पर क्योंकि ग्रहों की इस्तिती पर ही पूरा का पूरा रासी फल निर्वर करता है आज सुर्य मेश रासी में बुद्ध सुक्र राहू तीनों एकसात विश रासी में, मंगल मिथुन रासी में, केतूब विश्चिक रासी में, सनी मकर रासी में, गुरु कुम रासी में, चंदर्मा मीन रासी में विराजित है मीन रासीम चंदर्मा आज साम के 6 बच का 2 मिन तक रहेंगे उसके बाद चंदर्मा का मेस रासी में प्रोवेस हो जाएगा तो इनी सबी ग्रहों का मिलादला हाल आज के रासी फ्ल में हम जानेंगे बात करेंगे पहली रासी मेस रासी की मेशासिम चंतरमा आप दूसरे स्थान में विराजी थे जिसके फ्लसो भाज किसी धार में क्यातरा पर जाने की योग आपके बन सकते हैं आपके कोई महतो का अंच्छा पूरी हो सकती है आज किने आप वैस्ते रह सकते हैं किसी फालतों के काम के कारण आपका समय परबाद हो सकता है तो इस बात का ध्यान रखें और अपना समय अपने कारी छेत में ही लगा हुए आज आपके लिए अनुकूल इस्ति बनी रहेगी आज आप अपने मन की करने के भी कोसिस करेंगे वैपार और धन की बात के तो वैपार में जोखिम निलने से आपको बचना होगा किसी को अगर आपने पैसे उधार दे रखें तो वहाँ से पैसे आपको मिल सकते हैं जो आतक दलाली का काम करते हैं उन्हें आज नुक्सान हो सकता है आज आपका खर्च आपके आई सदिक हो सकता है विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाला है मेहनत से कम आपको सफलता की प्राप्ती होगी तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल न रखें स्वास्त की बात कें तो किसी पुराने रोक से छुटकारा मिल सकता आपको स्वास्ति आपका अच्छा भी रहेगा प्रेम समन की बात कें तो आज अपने जीवन साथी के व्यवहार से साभधान रहे अचानक से कोई परतिक्रिया ना दे रिस्थों में से खटा सुथपन आपके हो सकती है आज के लिए अरहर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहे करा आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लखी निम्मर रहने वाला एक बात करेंगे विर्शासी की विर्शासीम चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपके आत्मिस्वास में बरहोतरी होगी ओफिस के कुछ महत्पून कारी आपको आज करने पड़ सकते हैं आज अगर आप अच्छी योजना बनाकर करी महत करेंगे तो आपको उसमें सफलता प्राप्त होगी धैरी रखें दिन में आपका मन खुस रहेगा संतान के तरब से कुछ अच्छी ख़बर आपको मिल सकती है आज अगर घर में कोई धर्मिक कारी करेंगे तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी व्यापार और धन की बात के तो आए के सरोतों में बरुत्री होगी नौकरी में भी तरक्की हो सकती है आपकी साथी ऑफिस में भी विवात की स्थिरी उत्पन हो सकती है वस्तों के खरीद में आपके पैसे खर्च हो सकते हैं कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो परिवार में खुशाली का वातावरन बना रहेगा विद्यार्थी की बात करें जो आतक मेडिकल के विद्यार्थी है उनके लिए आज के द Nicholas अच्छा रहने वाला है उनको सफलता मिलेगी स्वास्त की बात करें स्वास्त के दिश्टी से आज के आपके बढ़िया रहने वाला है फिर भी मौशिमी वीवारयों से सचेत रहें हमारी से बच के रहें प्रेम समन की बात करें आपने जीवन साथी क ज़्यादा भावुख हो सकते हैं, आज की लोहे के बर्तन में खाना फकाएंगे, खाना खाएंगे तो आपके लिए सुबर रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग ब्राउन कलर और आपके लिए आज का लकी निम्मर रहेगा साथ, बात करेंगे मिथुन रासी की, मिथुन कि पर विद्यार्थी बात कि ज्यातक मेडिकल के विद्यारथी थी है उनके लिए आज का समय अच्छा रहने वाल है। निवेश करेंगे तो फायदे में रहेंगे। पैतिक संपत्ति लेकिन कुल मिलाकर आपका स्वास्त बढ़िया ही रहेगा प्रेम समंद की बात करें तो आज जीवन साथ ही के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है यह आपके प्रेम समंद के लिए अच्छा ही रहेगा आज किन कुछ तला हुआ भोजन करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग नारंगी रंग और आपके लिए आज का लखी नंबर छे रहेगा बात करें करकरासी की करकासीम चंद्रमा आज पांचमें अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आप घर तथा ओफिस दोनों की जिम्मेदारियां अच्छे से निभा पाएंगे आपका आत्मिस्वास भी बढ़ेगा आज आपका ज्यादतर समय आपके सुपजिन्तों के साथ बितेगा किसी से आज कुछ उपहार भी आपको मिल सकता है कहीं आतरा पर जाने के योग बन सकते हैं किसी पर भी अपनी बातें थोपने के कोशिसाद ना करें व्यापार औधन की बात के आज आपको व्यापार में करीपरतियोगता का सामना करना पर सकता है बड़े निवेश करने से बचें जो आतक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है नोकरी में परिवर्तन की संभावना बन सकती है उच्च पदगी प्राप्ति आपको हो सकती है आए के सोतों में बिर्धी भी होगी विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज करें सामाने रहने वाला है मेहत करें सफलता आपको ज़रू मिलेगी स्वास्त की बातकर पेट समन्दी कुछ दिक्कत का सामना आपको करना पर सकता है आज मसाइदार खाने और बाहर के खाने से बचें इससे आपका स्वास्ती खराब हो सकता है प्रेम समन्द की बातकर प्रेम समन्दों के लिए आज के न अच्छा रहने वाला है जीवन साथी का सहयोग और प्यार आपको मिलेगा जीवन साथी के सहयोग से आपके काम भी बन सकते हैं आज की नगर अरहर की दाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पीडारंग और आपके लिए आज का लखी निम्मर नौ रहने वाला है बात केंगे सिंग रासी की सिंग रासी मचंद्रमा आज छटे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप आज आपके कोई राज सारवजी निक हो सकते हैं तो सजेद रहें आज किसी पर अक्रामक होने के बजाए सांती से काम ले आपके दोस्तों का सही होगा जब को प्राप्त होगा परिशन ज़्यादा करना पर सकता है आज वहाँ चलाते से में भी साधानी बढ़ते हैं व्यापार उधन की बात के तो आज आपकी आर्थी की स्थिति सुद्रिड होगी बच्चों से जोरे मामले में पोजिटिव रहेंगे तो आपको फाइदा होगा व्यापार में आपकी स्थिति अच्छी बनी रहेगी विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों को आज सफलता प्राप्त करने के लिए ज़्यादा महत करना परेगा जो विद्यार्थी कॉमर्स के फिल्ड के हैं उन्हें महनत से ज़्यादा फल की प्राप्ति हो सकती है आज स्वास्त की बात के महला जातकों को अपने स्वास्त के परतिया सचे दरना होगा अपने जीवन साथी के स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए आपको प्रेम समंद की बात के तो आज अपने जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथे के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेम समन्द के लिए अच्छा भी रहेगा आज के लिए मसूर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आजका सुबरंग सुनाहरारंग और आपके लिए आजका लखी नमर रहेगा चार पड़िवार की किसी विशश चिंता का समधान हो सकता है सरकारी कारियों से आपको सबलता मिलेगी व्यापार और धन की बात केंट व्यापार में नई योजना बन सकती जिससे आपको फायदा होगा आज आप लेन देन में साब्धानी बढ़ते हैं निवेज किसी अनभवी लोग की सलावी चार सही करें विद्यार्थी की बात केट विद्यार्थियों का मन आज परहाई में कम लगेगा कुछ विद्यार्थी आज अपने परिछा परिणाम से और सहमत भी रह सकते हैं स्वास्त की बात केट सांस से समदित कुछ परिशानिया रह सकती है अपने स्वास्त का ध्यान चोड़ रखें प्रीम समंद की बात करें तो आज जीवन साथी से अन्वन की समामना बन रही है तो अपने आप पर नियंतर रखें समंद अच्छे बना के रखें आज के दिन अगर चांदी के बरतर में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग नेवी बुलू कर और आपके लिए आज का लखी नमर रहने वाला पांच बात करेंगे तुलारासिकी तुलारासिम चंद्रमा आज आठीवे स्थान में विराजी थै जिसके फ्रसुक बात करने की आपके कला से आपके रुके हुए और फसे हुए काम आज बन सकते हैं सीधी बात कहें के तो आपको फाइदा होगा ने कामकाज की प्लैनिंग हो सकती है आज के इन आप अगर किसी दस्तावेज परहस्ताक चल करते हैं तो सोच समझ करें परिवार या फी पैसे से जुरी भी परिशानिया आ सकती है मन में घबरावट भी रह सकती है विवादों से आपको बचना चाहिए व्यापार और धन की बात के तो व्यापार में उतार चरह आ सकता है खर्च आपका बढ़ सकता है पैसे की दिक्कत भी बनी रह सकती है विद्यार्थी की बात के अगर तो विद्यार्थियों के लिए आज कुछ सीखने का अच्छा आउसर बनेगा वानी जी के विद्यार्थियों के लिए आज सफलता की योग भी बनेंगे स्वास्त की बात के दमानसिक और सांती बनी रह सकती है किसी परकार की चिंता रह सकती है ठकान और अला से आपका बना रहेगा अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें प्रेमिसमन की बात के जीवन साथी के साथ दिन आपका अच्छा भी देगा जीवन साथी से सम्मान और प्यार आपको मिलेगा आज के लिए मूं की डाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनारा रंग और आपके लिए आज का लखी निम्मर नौ रहेगा बात करेंगे विश्ची करासी की विच्चिक रासिम चंदर्मा आज नौवे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आज आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है और आप इस बढ़ीवी जिम्मेदारी का निर्वा भी अच्छे दंग से कर पाएंगे आज पास के लोग आपकी तारीप करेंगे मकान या काम करने के जगा की विशे में बदलाव का मन आपका हो सकता है आपका आज पूजा पाथ में मन लगेगा वहन या जमीन खेदने के योग आपके बन सकते हैं आज आप मानसिक सांती का अनभाव करेंगे जो आतक कडा के छेतर से जुरे हुएं उनके लिए विदेश यात्रा के योग भी बन सकते हैं। बात केंगे व्यापार और धनकी तो व्यापार या नोकरी में आपको फायदा होगा अगर कहीं आपने पैसे निवेस कर रखें तो फायदे वहाँ से भी हो सकते हैं आपको। विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है, कुछ अध्यान करने का अउसर आपको प्राप्त होगा, जो विद्यार्थी इंजिनेरिंग के छेत्रे से जुरे हुए हैं, उन्हें ज्यादा महत्वी करना पड़ सकता है। स्वास्त की बात करें, सांसे संबंदित कोई बिमारी या मोस्मी रोग होने की संभावना बन रही है, तो साधान रहें, आज आपकी मानसिक संती और रह सकती है। प्रेम समंद की बात करें, तो प्रेम समंदों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला जोगातक और विवाहित है, उनके लिए विवाह का पस्ता या विवाह का योगाज बन सकता है, आज के लिए चावल, अपने खादे पतात में सामीर करेंगे आप तो आपके लिए सु अपना काम जितनी भी विन्दम्रतासे करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा वानी प्रव्याद भी हो सकते हैं आपके यहां किसी महमान कागमन हो सकता है आपके बच्चों का सरह होगा आपको भरपूर मिलने वाला है किसी महत्पोर्ण वक्ति से आपकी आज मुलाकात हो सकती है लंब यात्रा करने से बचें व्यापार उधन की बात के तो आपकी आए में प्रहुत्री होगी खर्च आपका बढ़ेगा आपके बचायवे पैसों में कमी आ सकती है विद्यार्थी की बात करें विद्यार बात करें मकर रासेगी मकर रासीम चंद्रमा आज 11 अस्थान में विराजित है जिसके फसुक परिवार में लड़ाई जहरे का महौल बन सकता है तो आपस में सामजा से बना के रखें मित्रों का विभरपूर सहयोग आपको मिलेगा आज आप अपने मन की बात किसी से सेर ना करें आज हो सकता है आपकी गत्वीदियों पर कोई और भी नजर रख रहा हो तो साधान रहें अपनी हर रोज की आदतों से बचें मता पिता का आज आपको भरपूर सहयोग भी प्र विदार्थियों कमेंड परहाई में लगेगा जो विदार्थी मेहनत करेंगे उन्हें सफलता भी जोब मिलेगी स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के देश्टी से आपके लिए आज करें बढ़िया रहने वाला है सुबह सुबह अंकुरी तानाज खाए इससे आपका और आपके लिए आज का लकी निमर पांच रहेगा बात करें कुमरा सिकी कुमरा सिम चंदर्मा आज 12 हुए इस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज कहीं आप अपने केरियर में बदलाव करने का विचार कर सकते हैं आज का बनाय हुआ योजना आपको आनेवाई दिनों में सफलता की प्रप्ति करा सकता है जो आतक मकानी या भूमी खहितने का प्रयास कर रहे हैं उनकी खोज बूली हो सकती है आज पूरे दिन आप अपने पारिवारी काम में वैस्त भी रह सकते हैं धार में कारी और पूजापार्ट में आपका मन लगेगा कुछ समय का अपने पूजापाट के लिए करेंगे तो अच्छा रहेगा आज आपको आपके मित्र का सहीयोग प्राप्त होगा वैपार और धन की बात के कहीं पैसे निवेस करते हैं आज किन थोड़ी साब्दानी बातने की ज़रत है कहीं निवेस करना हो तो निवर जी ढंग से करें ब द्रतकर अपने बीदेवियर समय में जितना मेहनद किया होंगे उसका प्ल आपको उतना ही मिलेगा स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है लेकिन आप अपने माता के स्वास्त का ध्यान रखें तो कि जहां तक मैं देख पा रहा हूं उनका स्वास्त तो डग मगा सकता है तो उनका ध्यान रखें प्रेम समंद के बात करेंगे, प्रेम समंदों के लिए आज कीन मद्ध्य मनने वाला है, जीवन साथ ही के साथ कुछ हल्की नोख्षोंख हो सकती है, लेकिन बाद में सब कुछ सामाने भी हो जाएगा, आजके चावाल खाएंगे तब के लिए शुभ रहेगा आपके लिए आज का सुभ रंग वैगनी रंग और आपके लगी दनेमर रहने मेर drowning मीन नालिक मीन naसी । मीन नासीऑ चैंत्रमा आज पर्थम अस्थान आपको प्राप्त होगा मनवल बना रहेगा आज आपको सला दी जाती है कि अपनी भावनाओं पर नियंतन रखें किसी से भी दिल की बात सेयर ना करें खास करके ऐसी कोई बात जो आपको हानी पहुशा सकता हो व्यापार अधन की बात करत आर्थिक दिश्टी से आज की अपक पहरने के योग भी बन रहे हैं विद्यार्थि की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज कि थोड़ा नकारात्मक रह सकता है आपको आलस से उनिंद्रा सकती है तो आलस से उनिंद्रा का त्याग कर इन दोनों पर विजय प्राप्त करें परहाई पर ध्यान लगावें दामपत्य जीवन आपका आच्छा रहेगा, आज के इनकर मसूर की दाल खाएंगे, तो आपके लिए शुबहेगा, आपके लिए आज का सुबहरंग पीला रहेगा और आपके लगी नमर चार रहेगा, तो अतो यह था आज 12 राशी का राशी भद, अब जाने लेते हैं आज क असुब समय यानि की गुलिकाल रहने वाल है दिन के 3 बज कर 49 मेर से लेकर 5 बज कर 20 मेर तक इस समय में कोई भी नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता हाथ लगेगी आज का असुब समय यानि की राहुकाल रहने वाल है सामके 5 बज कर 20 मेर से लेकर 7 बज तक इस समय जिटाशूल आज पस्टीम दिशा में। किसी भी खास प्रियोंजन से आत्राना यहां पे नुखसान आपका हो सकता है। पान खाकर आज आत्रा रहने वाला है। पन खाकर यातरा आरंद करेंगे तो आपके कारी आज बढ़ेंगे। तो मितनों ये था आज का संपूर्णासिफल कल के संपूर्णासिफल के लिए धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्षा जे मात दी